Ambala cantt के सिया वाटिका में पूर्व गृह मंत्री anilvij की अध्यक्षता में पन्ना प्रमुख सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस सम्मेलन का मुख्य मकसद बीजेपी कार्यकर्ताओं को चुनाव प्रचार के बारे में जानकारी देना था कि किस तरह से लोगों से मिलकर बीजेपी कैंडिडेट को जितवाने का काम किया जाए। वहीं इस कार्यक्रम की शुरुआत भारत माता श्यामा प्रसाद मुखर्जी और दीनदयाल उपाध्याय के चित्र पर पुष्पांजलि अर्पित कर की गई। इस मौके पर भारी संख्या में बीजेपी कार्यकर्ता मौजूद रहे। वहीं anilvij ने BANTOKATARIA के लिए वोट की अपील के साथ ही विपक्षी पार्टियों पर जमकर निशाना साधा। VIJ ने कहा कि कांग्रेस की हवा निकल चुकी है, वो झूठ के साथ कैंपेन करना चाहते हैं। VIJ ने कहा कि भाजपा अपनी उपलब्धियों को जनता के सामने रखना चाहती है। उन्होंने नरेंद्र मोदी की तारीफ करते हुए कहा कि मोदी ने जो देश से लेकर विदेश तक काम किए हैं वो हम जनता के सामने रखना चाहते हैं। उन्होंने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि कांग्रेस के पास बताने के लिए स्कैम के अलावा और कुछ नहीं है।
कांग्रेस वालों की हवा निकल चुकी है और वो केवल झूठ के सहारे कंपेन करना चाहते हैं। हम सच के सहारे करना चाहते हैं। हम अपनी उपलब्धियां बताना चाहते हैं। हमने जो काम करके दिखाया हम वो बताना चाहते हैं। मनोहर लाल जी ने जो व्यवस्था परिवर्तन किया हरियाणा में, हम वो बताना चाहते हैं। नरेंद्र मोदी ने आम आदमी से लेकर विदेशों तक जो उन्होंने काम किया है, हम वो बताना चाहते हैं। हमने जो बतौर विधायक अंबाला छावनी के काम किया, हम वो बताना चाहते हैं। कांग्रेस के पास कुछ बताने के लिए है ही नहीं। कांग्रेस के पास तो जो सारे स्कैम है, कौन कौन से स्कैम इन्होंने किए ये बताएं उसके।
आपको बता दें कि भाजपा इन लोकसभा चुनावों में जीत के लिए जी तोड़ मेहनत कर रही है। वहीं जनता के बीच जाकर बीजेपी की उपलब्धियों को बताया जा रहा है। पंजाब केसरी टीवी के लिए अंबाला से कृष्ण बाली की रिपोर्ट।